Mountain warfare mountain warfare भाग एक, pahadi ilake ki khasusiyat। pahadi ilake की ज़मीन और मौसम में परिवर्तन ट्रूप्स की हरकत, उनकी बनावट और इक्विपमेंट पर काफ़ी असर डालते हैं। pahadi ilake की बनावट का असर टैक्टिक्स और एडम पर भी होता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि हमें pahadi ilake ki khasusiyat के बारे में अच्छी तरह से जानकारी हो। सबसे पहला मौसम। pahadi ilake में मौसम में परिवर्तन बहुत जल्दी होते रहते हैं। इन परिवर्तनों के कारण और बर्फ़ या वर्षा के कारण रोड कम्युनिकेशन टूट जाते हैं और इलाके आइसोलेट हो जाते हैं। अल्टीट्यूड बढ़ने के कारण तापमान और हवा का दबाव कम होता जाता है और इसका ट्रूप्स पर मानसिक और शारीरिक असर पड़ता है। बादल और नमी हवा, बिजली और एवलांचेस इन इलाकों में ट्रूप्स और ऑपरेशन पर असर डालते हैं। pahadi ilake में मौसम की निम्नलिखित विशेषताएँ हैं। हवा। pahadi इलाकों में वादी या रिज में तेज हवा चलती है और रिज लाइन पर पहुँचने पर किसी गति और मतलब इसकी जो गति है और तेज हो जाती है। विंड चिल इफेक्ट। pahadi ilake में कम तापमान के कारण हवा का असर ज़्यादा होता है। तेज हवा और कम तापमान आदमी के शरीर के खुले अंग से गर्मी ले जाता है, जिससे शरीर का तापमान काफ़ी गिर जाता है। इस ठंडेपन को विंड चिल इफेक्ट कहते हैं। बिजली। pahadi ilake में बारिश के साथ बिजली चमकती है, जिसका असर हमारे वेपन, इक्विपमेंट और रेडियो सेट्स पर होता है। इस मुश्किल से बचने के लिए लाइटनिंग कंडक्टर कंडक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है। बर्फ़। बर्फीले इलाके में हरकत करने और डिफेंस खोदने में मुश्किल आती है। बर्फीले इलाके में फ्रॉस्ट बाइट और स्नो ब्लाइंडनेस का खतरा भी होता है। नदी और नाले। पहाड़ी नदी नालों में पूरे साल पानी रहता है और इनका बहाव काफ़ी तेज़ होता है। इनको पार करने के लिए रेकी करने और माउंटेन इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है। पानी केवल नदी और नालों में मिलता है, जिसको पहाड़ी के ऊपर ले जाने में काफ़ी मैन पावर या एटी की ज़रूरत पड़ती है। रोड और टेरेंस ये काफ़ी कम होते हैं और इनकी अलाइनमेंट नदी, नाले, वादी या रिज लाइंस के साथ होती है। ट्रूप्स और रिजर्व के लिए मूव और बड़े पैमाने पर बिल्डअप में ज़्यादा समय लगता है। वनस्पति। वनस्पति का काफ़ी संबंध ऊंचाई से होता है। 600 मीटर से 4000 मीटर की ऊंचाई तक काफ़ी घने जंगल पाए जाते हैं, जो डिफेंस बनाने, रहने की जगह और जलाने के काम आते हैं। इनसे कैमोफ्लेज और कंसीलमेंट भी मिलता है। इसके ऊपर के एल्टीट्यूड में वनस्पति नहीं होती है और कवर केवल ज़मीन की बनावट से ही मिलता है। लोकल रिसोर्सेज। इसके अलावा इन इलाकों में कम आबादी और साधन उपलब्ध है। यहाँ लोकल एटी या पोर्टर्स अवेलेबल होते हैं, जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं।
टैक्टिक्स मतलब ज़रूरी बातें। ये कहा जाता है कि पहाड़ी इलाके डिफेंडर को मदद देता है और हमलावर ट्रुप्स के लिए काफ़ी मुश्किलात पेश करता है, लेकिन ऐसे इलाके में अटैकर इन्फिल्ट्रेशन और आउट फ्लैंकिंग मूव्स बहुत आसानी से कामयाबी से कर सकता है। हेलीबॉर्न ट्रुप्स को भी बहुत कामयाबी से इस्तेमाल किया जा सकता है। टैक्टिक्स के लिहाज से चंद एक बातें उभरती हैं जो इस प्रकार से हैं। कम रोड्स और एडम हदबंदों के कारण ज़्यादा बड़ी फोर्स का इस्तेमाल नहीं हो सकता है। डिफेंस बनाने में ज़्यादा समय लगता है। डिफेंस स्टोर्स को पहाड़ी के ऊपर ले जाने में काफ़ी समय और मैन पावर लगती है। रोड्स और ट्रैक्स को बनाने और उन्हें मेंटेन करने में काफ़ी इंजीनियर की मदद की ज़रूरत पड़ती है। पहाड़ी नदी नालों में बाढ़ आने से नॉर्मल ट्रुप्स में या मूव में बाधा पैदा होती है। ज़्यादा मात्रा में ऑफेंसिव एयर सपोर्ट भी इस्तेमाल नहीं हो सकता है। इनके अलावा चंद एक बातों पर गौर किया जा सकता है। pahadi ilake में डोमिनेटिंग ग्राउंड की डिफेंडर के लिए बहुत अहमियत है और डिफेंडर डोमिनेटिंग ग्राउंड को पकड़ कर रखता है, लेकिन इसके बावजूद अटैकर ज़मीन की बनावट के कारण सरप्राइज हासिल कर सकता है। पहाड़ों में हरकत के लिए ज़्यादा समय लगता है। हर एक हज़ार फीट की चढ़ाई और पंद्रह सौ फीट की उतराई के लिए एक घंटे का एडिशनल समय दिया जाता है या दिया जाए। लागू किए गए प्लान को बदलना काफ़ी मुश्किल और लंबे लग, समय लगता है, इसलिए प्लानिंग बड़े सोच विचार और सूझबूझ के लिए के साथ किया जाए। ट्रुप्स को टास्क उनकी काबिलियत के अनुसार देना चाहिए। pahadi ilake में अपनी बनावट के कारण फैलाव का गलत आभास देता है, इसलिए ऑब्जेक्टिव को सीमित रखनी चाहिए। ऑब्जेक्टिव को कब्जा करने के लिए ट्रुप्स की बांट करते समय न केवल दुश्मन की मुदाखलात को बल्कि मुश्किल इलाके, एल्टीट्यूड का ट्रुप्स पर असर और मौसम का भी ध्यान रखना चाहिए। फायर सपोर्ट कम उपलब्ध होगा और वो टाइम प्लान के अनुसार मिलना मुश्किल होगा, इसलिए आरटी फायर ऑन कॉल रखा जाता है। मोबिलाइजेशन बरकरार रखने के लिए या वो बरकरार रखने के लिए मुश्किल एरियाज में एटी और पोर्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है। वो तो हर जगह है, हर सेना में है। पहाड़ी ज़मीन पथरीली होती है, मतलब पहाड़ी ज़मीन जो है वो पथरीली होती है, इसलिए डिफेंस बनाने में ज़्यादा नफरी या समय, बारूद या समय की ज़रूरत पड़ती है। ह्यूमन एस्पेक्ट इस प्रकार से है। मोराल, pahadi ilake की लड़ाई में जवान पर शारीरिक और मानसिक दबाव बढ़ता है। ज़्यादा ठंड, बारिश, हवा का कम दबाव, पानी की कमी, अकेलापन और सुविधाओं की कमी से मोरल पर बुरा असर पड़ता है। इनसे बचकर रहना चाहिए और इनके विपरीत तुरंत उपाय करने चाहिए। लीडरशिप, pahadi ilake में आमतौर पर लड़ाई छोटे स्तर पर होगी। कामयाबी ज़्यादातर जूनियर लीडर्स पर निर्भर होगी। इनको फिजिकली फिट, मानसिक ताकत, और उत्साहजनक और बोल्ड प्लानिंग और एग्जीक्यूशन की ज़रूरत होती है। बंदोबस्त एडम की एडम का pahadi ilake के ऑपरेशन पर बहुत असर पड़ता है। कितनी बड़ी फोर्स डिप्लॉय की जा सकती है, ये एडम बैकअप पर निर्भर होता है। खराब रोड कम्युनिकेशन की वजह से फॉरवर्ड डंपिंग भी की जाती है। इलाके में मौजूद लोकल रिसोर्सेज का पूरा इस्तेमाल और फ़ायदा उठाना चाहिए। धन्यवाद। जय हिंद।